Nisha ji ke nuskhe.
निशा भाभी, देखिए ना, ये हाथों के बाल कितने खराब लग रहे हैं। कोई घरेलू नुस्खा नहीं है ना हटाने का? क्योंकि महीने में दो तीन बार पार्लर जाना बहुत महंगा पड़ता है।
बस इतनी सी बात। बेसन के मिश्रण से ये बाल बहुत ही आसानी से हट सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए दो बड़े चम्मच बेसन, एक बड़ा चम्मच मलाई, दो बड़े चम्मच चंदन पाउडर, एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल, एक बड़ा चम्मच गुलाब जल और चुटकी भर हल्दी। बेसन में मलाई अच्छे से मिला लें। इसमें चंदन पाउडर, सरसों का तेल और गुलाब जल मिलाएं। अब चुटकी भर हल्दी मिला लें और मिश्रण तैयार है।
लेकिन निशा भाभी, इसे लगाना कैसे है?
इन नुस्खों को लगाना कैसे है ये तो मैं बाद में बताती हूँ, लेकिन पहले एक और तरीका सुन लो। लाल मसूर दाल का मास्क। मसूर की दाल को मिक्सी में दरदरा पीस लें। दो बड़े चम्मच मसूर दाल कटोरी में लें, उसमें मुल्तानी मिट्टी मिला लें। अब चंदन पाउडर और शहद मिलाकर मास्क तैयार कर लें। इन मास्क को उपटन भी कहते हैं। अब उपटन से तो आप समझ ही गई होंगी कि इसे लगाना कैसे है। इन दोनों में से जो भी आपको पसंद हो उस मास्क को बीस से पच्चीस मिनट तक लगाकर सूखने दें। इसके बाद बाल की उल्टी दिशा में रगड़ें और उसके बाद गुनगुने पानी से इसे धो दें। पर ध्यान रखें कि इस नुस्खे से बाल धीरे धीरे हटते हैं, इसीलिए इसे हफ्ते में एक बार जरूर इस्तेमाल करें।
अरे वाह निशा भाभी, अब तो हाथ बड़े साफ साफ दिखेंगे।
सिर्फ साफ साफ ही नहीं बल्कि हाथों में एक बहुत ही अच्छा निखार भी आएगा। और अगर आप अच्छा महसूस करेंगी तो इससे ही तो परिवार की खुशहाली जुड़ी है। तो आप अपना ख्याल जरूर रखें। Nisha ji ke nuskhe.